हेलो एन वेलकम मैं हूँ से विया सिद्धी की तो आज हम बढ़ाएंगे चाइनीज एक फ्राइड राइस तो हमने यहां पे लिया है दो अंडो को और उसमें दो चुटकी नमक डालके चितरी के से भेट लेंगे और हमने यहां पे 300 ग्राम चावलो को 100% बॉयल करके रख लिया है और अब हमें चाहिए कुछ सबजीया तो हमने सबसे पहले यहां पे लिया है फ्रेश हराम अटर जिसको हमने बॉयल कर लिया है एक प्याज लिया है अद्रक लसन और हरी मिर्च चारपाँ चुटे बारी काट लिया है और सबजीया एक एक कपली है श्रीमला मिर्च पत्ता गोवी गाजर हरा दिनिया एक मुठी और डर्टी स्पून काली मिर्च का पाउडर 2 टी स्पून हमने टुमाटो सॉस 1 टी इसे पहले अंडा डाल के इसे तयार कर लेंगे तो इसकी अच्छे से बचिया बना लें इसको ब्राउनिंग करना है सिर्फ पक जाए और इसे निकालने फिर इसी पैन में आगे का प्रोसेस करेंगे अब इसमें हम डालेंगे टू टेबल स्पून कुकिंग ऑईल फाइनली चॉप्ट किया हुआ जिंजर गार्लिक पांच सेकेंड के लिए से भूनेंगे और इसमें डालेंगे हरी मिर्च मिर्च कमजाद आप अपने टेस्ट के हिसाब से कर सकते हैं अब इसमें डालेंगे हम प्याज ग्रीन और वाइट प्याज अब सबसे पहले आट करेंगे गाजर को तो गाजर हमने या पे फाइनली चॉप्ट किया है गाजर को पकने में थोड़ा टाइम लगेगा बाकी सबजियां सिर्फ पांस सेकेंड ही उनको चलाना है तो दंगलाना नहीं है सब्जियों को थोड़ा से क्रंच ही रहेंगी तो अच्छी रहेंगी तो अब इसमें हम अट करेंगे बाकी सब्जियां तो अब शिम्ला मिर्च डालेंगे अशने पता हो भी जाएगा अब इस जेगे पर आप जए कि दोंड़ नमक डालें। मुटर डाल दें अब आट करेंगे इसमें चावल बॉइल के हुए वन टीस्पून डालेंगे वाइट विनिगर कालिमीज का पाउडर डालेंगे अब इसमें हम डालेंगे हाफ टीस्पून नमक सोया सॉस टोमेटो सॉस चिली सॉस सॉस को आपको चावलों के उपर डालना है अगर सबजियों पर डालेंगे तो वह सब काली हो जाएंगी तो दिखने में अच्छी नहीं लगेंगे तो इसलिए सॉस को आप चावलों के उपर ही डालें और अच्छी तरीके से तेज आज पे मिलाएं और फाइनली तयार है हमारा एक फ्राइड राइस तो सबसे लास्ट में इसमें एड किया मैंने एग और अब इसमें डालेंगे गार्निशिंग के लिए हरा धनिया तो तैयार है हमारा एक फ्राइड राइस तो बहुत ही फटा फट से बन जाता है पांच मिनट में अगर आपके पास चावल बॉयल के रखें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में प्राइस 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 प्राइस